जय सिया राम दोस्तों तो कार्तिक मास की शुरुआत हो चुकी है शरद पूर्णिमा से ही। कहा जाता है कि कार्तिक मास के अंदर दीपदान ज़रूर से करना चाहिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो दीपदान से ही रिलेटेड है कि दीपदान क्या होता है, इसे कैसे किया जाता है और कार्तिक मास में दीपदान करने का आखिर इतना ज़्यादा महत्व क्यों होता है। तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में कार्तिक मास को चातुर्मास का अंतिम मास भी माना जाता है और इसी महीने का जो है शास्त्रों में खासा महत्व बताया भी गया है। इस माह में भजन, पूजन और दान पुण्य के साथ साथ दीपदान का खास महत्व माना जाता है। माना जाता है कि इस महीने में भगवान लक्ष्मी नारायण की विशेष कृपा भक्तों को प्राप्त होती है। माना जाता है कि माता लक्ष्मी के बिना इस संसार की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। इसीलिए कार्तिक मास में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दीपदान के खास उपाय भी बताए जाते हैं। दीपदान का महत्व हम जानते हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जानते हैं कि आखिर दीपदान होता क्या है। दीपदान का दान करना या दीप को जलाकर उसे उचित स्थान पर रख देना ही दीपदान कहलाता है। किसी दीपक को जलाकर देव स्थान पर रखकर आना या उन्हें नदी में प्रवाहित कर देना यही दीपदान कहलाता है। या फिर प्रभु के समक्ष जो आप दीप प्रज्वलित करते हैं उसे भी जो है दीपदान ही कहा जाता है। अब बात आती है कि कहाँ करते हैं दीपदान को, तो देव मंदिर में आप दीपदान कर सकते हैं, यानी कि किसी भी मंदिर में जाकर के आप दीप प्रज्वलित कर दीजिए, वही आपका दीपदान भी कहलाता है। या तो आप किसी विद्वान ब्राह्मण के घर में दीपदान कीजिए, नदी के किनारे या फिर नदी में दीपदान भी आप कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि वाराणसी में भी नदी में काफ़ी सारे दीपदान किए जाते हैं, यानी कि नदी के ऊपर एक पत्ते पर दिए प्रज्वलित करके उसमें प्रवाहित किए जाते हैं, उसी को दीपदान भी कहा जाता है। दुर्गम स्थान अथवा भूमि, यानी कि भूमि पर धान के ऊपर आपको दीपदान ज़रूर से करना चाहिए। दुर्गम स्थान का यहाँ पर ऐसा मतलब है कि काफ़ी समय से जहाँ पर किसी ने उजेला ना किया हो या अंधेरा पड़ा हो, तो ऐसे स्थान पर दीपदान करने का बहुत ही ज़्यादा शुभ फल प्राप्त आपको होता है। आइए अब ये जानते हैं कि आखिर कार्तिक मास में ही क्यों दीपदान का इतना ज़्यादा महत्व बताया जाता है। कार्तिक मास में दीपदान करना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि कार्तिक मास में आकाश मंडल का जो सबसे बड़ा ग्रह होता है वो होता है सूर्यदेव। वो सूर्यदेव जो है अपनी नीच की राशि में होते हैं, यानी कि तुला राशि में वो गमन कर रहे होते हैं। तो इस वजह से वातावरण में अंधकार जो है वो पाँव पसारने लग जाता है। इसीलिए इस पूरे महीने में दीपक जलाने, जप तप और दान व स्नान करने का विशेष महत्व बताया जाता है। अगर किसी विशेष कारण से कार्तिक में प्रत्येक दिन आप दीपदान करने में असमर्थ हैं तो आपको पांच विशेष दिनों पर दीपदान जरूर से करना चाहिए। तो आइए जानते हैं कौन से हैं वो पांच दिन। पद्म पुराण के उत्तर खंड में स्वयं महादेव जी ने कार्तिकेय जी को बताया है कि दीपावली कार्तिक कृष्ण पक्ष के पांचवें दिन में दीपदान का विशेष महत्व बताते हैं। कृष्ण पक्ष में पांच दिन यानी कि रमा एकादशी से लेकर के दीपावली तक जो बड़े पवित्र है माने जाते हैं, उनमें जो भी दान किया जाता है वह सब अक्षय और संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला भी माना जाता है। तो इन पाँच दिनों में ज़रूर से दीपदान करना चाहिए। अग्नि पुराण में बताया गया है कि जो मनुष्य देव मंदिर में अथवा ब्राह्मण के घर में दीपदान करता है वह सब कुछ प्राप्त कर लेता है। पद्म पुराण के अनुसार मंदिरों में और नदी के किनारे दीपदान करने से लक्ष्मी माता भी प्रसन्न होती हैं। दुर्गम स्थान अथवा भूमि पर दीपदान करने से व्यक्ति नरक जाने से भी बच जाता है। और यदि कोई भी व्यक्ति कार्तिक मास के सभी पूरे दिनों में, कृष्ण पक्ष हो चाहे शुक्ल पक्ष में, अगर सारे महीने में दीपदान करता है तो उससे माता लक्ष्मी बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न रहती हैं। पद्म पुराण के अनुसार जो देवालय में यानी कि मंदिर में नदी के किनारे सड़क पर दीप देता है उसे सर्वोतमुखी लक्ष्मी प्राप्त होती है, यानी कि सभी जगह से जो लक्ष्मी आती हैं ऐसी लक्ष्मी की उस व्यक्ति को प्राप्ति होती है। कार्तिक में प्रतिदिन दो दीपक ज़रूर से जलाना चाहिए, एक श्री हरि नारायण के समक्ष तो दूसरा शिवलिंग के समक्ष। और तीसरा जो दीपक होता है, जो सबसे इम्पोर्टेंट दीपक माना जाता है, वो होता है तुलसी जी के समक्ष। शुद्ध घी का दीपक ज़रूर से जलाएं और जब आप तुलसी जी के पास दीपक जला रहे हों तो उस दीपक के नीचे थोड़े से चावल ज़रूर से रख लीजिए। ऐसा कहते हैं ऐसे व्यक्ति को अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि जिसने कार्तिक मास में भगवान केशव के समक्ष दीपदान किया है उसने संपूर्ण यज्ञों का अनुष्ठान कर लिया है और समस्त तीर्थों में गोता लगाने के समान फल की प्राप्ति हो जाती है। ब्रह्म वैवर्त पुराण में कहा गया है कि जो कार्तिक में श्रीहरि को घी का दीपदान करता है वह दीपक जितने पल जलता है उतने वर्षों तक हरिधाम में वह आनंद भोगता है, फिर अपनी योनि में आकर विष्णु भक्ति को प्राप्त करता है। जो भी व्यक्ति कार्तिक मास की रात्रि में श्रद्धा पूर्वक शिवजी के समीप दीपमाला समर्पित करता है उसके चढ़ाए गए वे दीप शिवलिंग के सामने जितने समय तक जलते हैं उतने हजार युगों तक दाता स्वर्गलोक में प्रतिष्ठित होता है। जो कार्तिक महीने में शिवजी के सामने घृत का दीपक समर्पित करता है वह ब्रह्मलोक को जाता है। आइए अब हम ये जानेंगे कि कैसे करना है आपको दीपदान। मिट्टी हो, तांबा हो, चांदी हो, पीतल अथवा सोने का आपको दीपक ले लेना है। उसको अच्छे से साफ कर लीजिए। मिट्टी के दीपक को कुछ घंटों के लिए पानी में भिगो करके सुखा लीजिए। उसके पश्चात प्रदोष काल में अथवा सूर्यास्त के बाद उचित समय मिलने पर दीपक, तेल, गाय, घी, बत्ती, चावल अथवा गेहूँ लेकर के मंदिर चले जाइए। और एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, दीपदान आप जब भी कर रहे हो तब आपको ध्यान रखना है कि तब अंधकार होना चाहिए, यानी कि सूर्य पूरी तरीके से अस्त हो जाना चाहिए। फिर आपको घी में रुई की बत्ती तथा तेल के दीपक में लाल धागे या कलाबे की बत्ती का इस्तेमाल करना है। दीपक रखने से पहले उसको चावल अथवा गेहूं अथवा सप्त धान्य का आसन दे देना चाहिए। दीपक को भूल कर भी सीधा पृथ्वी पर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कालिका पुराण के अनुसार सबको सहने वाली पृथ्वी को अकारण दिया गया पदाघात और दीपक का ताप सहन नहीं होता है।
उसके बाद एक तेल का दीपक शिवलिंग के समक्ष ज़रूर से रखें और दूसरा गाय के घी का जो दीपक है वो श्री हरि नारायण के समक्ष रखें। उसके बाद दीपक मंत्र पढ़ते हुए दोनों दीपकों को जो है प्रज्वलित कर लें और दीपक को प्रणाम करें। इस तरीके से आपको दीपदान करना है मंदिर में जाकर के। किसी मिट्टी के दिए में तेल डालकर उससे मंदिर में आप ले जा कर के जलाकर उसे वहाँ पर रख कर के आ जाएं। दीपों की संख्या और बत्तियाँ खास समय अनुसार और मनोकामना के अनुसार तय की जाती हैं। आटे के छोटे से दीपक बनाकर उसमें थोड़ा सा तेल डालकर पतली सी रुई की बत्ती जलाकर उसे पीपल या बड़ के पत्ते पर रखकर नदी में प्रवाहित भी किया जाता है। देव मंदिर में दीपक को सीधा भूमि पर ना रखें, उसे सप्तधान या चावल के ऊपर ही रखें। अब ये जानते हैं कि आपको कब कब दीपदान करना चाहिए। यदि कार्तिक मास नहीं भी है तो भी आपको दीपदान कब कब करना चाहिए। यदि कोई त्यौहार है या आपका व्रत कर रहे हैं आप, तो उस समय पर आपको दीपदान ज़रूर से करना चाहिए। नरक चतुर्दशी और यम द्वितीया के दिन आपको दीपदान ज़रूर करना चाहिए। दीपावली, अमावस्या या पूर्णिमासी के दिन आपको दीपदान ज़रूर करना चाहिए। दुर्गम स्थान हो अथवा भूमि पर दीपदान करने से व्यक्ति नरक जाने से भी बच जाता है। आइए अब दीपदान करने के लाभों के बारे में भी हम जान लेते हैं। अकाल मृत्यु से बचने के लिए भी दीपदान किया जाता है। अपने मृतकों को सदगति के लिए भी कुछ लोग दीपदान करते हैं और करना चाहिए। लक्ष्मी माता और भगवान विष्णु को प्रसन्न कर उनकी कृपा प्राप्ति हेतु भी आपको दीपदान ज़रूर से करना चाहिए। और लक्ष्मी जी की प्राप्ति हेतु आपको प्रतिदिन घर के बाहर दो घी के दीपक ज़रूर से प्रज्वलित करना चाहिए। यम, शनि, राहु और केतु के बुरे प्रभाव से बचने के लिए भी दीपदान बहुत ही फलदायी माना जाता है। सभी तरीके के अला बला, ग्रह कलह और संकटों से बचने के लिए भी दीपदान किया जाता है। जीवन से अंधकार मिटे और उजाला आए, इसलिए भी कई लोग दीपदान करते हैं। इससे पॉजिटिविटी भी आती है। मोक्ष प्राप्ति के लिए भी दीपदान किया जाता है। किसी भी तरीके की पूजा या मांगलिक कार्य की सफलता हेतु करते हैं दीपदान। घर में धन समृद्धि बनी रहे, इसीलिए भी कुछ लोग दीपदान करते हैं। कार्तिक मास में भगवान विष्णु या उनके अवतारों के समक्ष दीपदान करने से समस्त यज्ञों, तीर्थों और दानों का फल भी प्राप्त होता है। जो चातुर्मास होता है, यानी जो चार महीनों का एक समय होता है, उसमें भी भगवान विष्णु के समक्ष दीपदान आपको ज़रूर से करना चाहिए। या आपकी कोई ऐसी मनोकामना हो जो पूर्ण ना हो रही हो, उसके लिए भी आप दीपदान कर सकते हैं। तो माना जाता है कि इससे आपकी समस्त मनोकामनाएं भी ज़रूर से पूरी हो जाती हैं। तो ये थी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन दीपदान को लेकर के। आप सबको कैसे लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अभी के लिए जय जय सिया राम।